ओके तो दोस्तों फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ पाच बहुती कमाल के Android एप्लिकेशन्स जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं तो चली फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं तो हमारे list में नμबर एक पर जो application है इसका नाम है kanneid अब इस application की मदर से आप अपने फोन में इंस्टॉल केए गये किसी भी application का APके निकल सकतों जैसा कि आपको पता है कि आप playstore से जब भी कोई application इंस्टॉल करते हूँ तो वो सिधा इंस्टॉल हो जाता है उसका APK हमें नही ही मिलता तो अगर आपको कोई application का APK किसी को send करना है किसी को भेजना है तो उस case में आप इस application का use कर सकतो तो इसको आप इंस्टाल करने का बाद open कर लेना उसके बाद आपके सामने इस तरह का मतलब जितने भी आपके प्रफं में application होगे वह आपको यहां पर शोग करेगा यहां पर आपको search का प्रफिक्षन मिलता है तो यहां से अप शर्च भी गर सकत हो किसी भी application को जो भी पर क्लिक कर लेना है और आपको जिस भी फोल्डर में आपके उस फोल्डर में सेव हो जाएगा तो इस तरकी से आप यहाँ पर इस एप्लेक्शन का यूज कर सकते हो काफी useful application है तो आप इसको जरूर से try कर लेना तो चले फिर पटावट से next application की दरब चलते हैं ओके तो अभी हमारे जो next application है इसका नाम है कालमेरिया अब यह बहुत ज्यादा useful application होने वाला है क्योंकि यह जो application है इसके मत इससे आप ब्रीटिंग exercise कर सकते हो अगर आपको डिप ब्रीट लेने के आदत नहीं है आपको exercise नहीं करते हो आपको थोड़ा relaxation चाहिए तो आप इस application exercise follow कर सकते हो और आपको जोई कापी ज्यादा relaxation फिल होने वाला है तो यहाँ पर आपको क्या करना है जैसे आप इसको open करोगे इसका interface आपको इस तरह किसी दिखाए जाएगा focus, breathe, relax, in steps को आपको follow करना है तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है जैसे आप इसको open करोगे यह यहाँ पर आपको नीचे के तरफ start option मिलगा, यहाँ पर seconds चलेंगे, time वोगरा और कितनी बार repeat करना है वो सब कुछ आपको यहाँ पर शो करेगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, simple आपको start option के उपर click कर लेना, तो जैसे आप start करोगे animation यहाँ पर start हो जाएगा, उसकी हि animation के हिसाब से आपको follow करना है, और यहाँ पर जैसे जैसे बता देता है, उसी हिसाब से आपको follow कर लेना, जैसे कि यहाँ पर बोल रहा है, mouth की मदश से आपको छोड़ना है, नक से सास लेना है, और mouth से छोड़ना है, इस तरह की से अलग-अलग आपको यहाँ पर instruction देता रह गाएगा और इसमें आपको जो है options में जाके आप यहाँ पर अपना अलग-अलग यहाँ पर preset भी मिल जाते है रिलाक्सेशन के उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर अलग-अलग preset मिल जाएंगे तो आप अपने हैं सबसे set कर सकते हैं या फिर आप प्रम जाएंगे जैसे कि हाँ आप देख सकते हो और इसे आइकनर कर सकते हैं आप इस को तो इस तरकी से आप इस application का इस29 चाहिए तो आप इस application को ज sondern की दरब चलते हैं, ओके तो अब हमारा जो next application है, इसका नाम है टेला, अब ये बहुत ज़्यादा useful application होने वाला है, क्योंकि इस application की मतलब से आप अपने सभी sensitive files को इसमें आप छुपा सकते हो, hide कर सकते हो, protect कर सकते हो, और आप के सिवाई दुसरा कोई भी इसको नहीं देख पाएगा, उसको आप इसमें hide करके रख सकते हो, और उसको आप password protected कर सकते हो, तो चले फिर फटाफट से बता देता हो, आप इसका setup के से कर सकते हो, तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पिले इस application को install करने के बाद open कर लेना है, open करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface आ जाएगा तो simple से आप इसको get started कर लेना, यहाँ से आपको next, next करना है और यहाँपर आपको सबसे last में आके यहाँपर आपको password set करना है, तो यह जो application है इसको आपको कौनसा password set करना है, वह आप अपने हैसाब से करलेना, आप चाहे तो pin लगा सकते हो, pattern लगा सकते हो, लेकिन यहाँप इसके बाद आपको यहां पर फिर से next कर लेना है इसके बाद अब आपको यहां पर एडवांस सेटिंग्स के उपर जाना है और यहां से आपको continue without connecting to a server इसके उपर क्लिक कर लेना और अब आपको यहां पर एक option मिलेगा कि आप यह जो application है इसको hide कर सकते हो और इसका जो logo वगर के पीछे इसको चुपा सकते हो यहां फिर आप इसका name और icon भी चेंज कर सकते हो यहां पर आपको अलग-ख आइकॉन्स दिये है तो आप इसमें से जो बिए icon इसको set करना चाते हो तो आप अपने सब सीच में setup कर सकते हो लकिन अभी यहां पर मैं जो इसको चुपाना नहीं चाता मैं बस आपको यहां पर दिखा रहा हूँ उसके बाद आपको यहां पर क्या करना है simple से यहां पर हम यह back कर लेता हूँ और back करने के बाद आपको यहां पर default log के उपर click कर लेना है अगर आप इसको चुपाना नहीं चाते दो उसके बाद simple से go to tella के उपर click कर लेना उसके बाद यह जो application है ओपन हो जाएगा ओपन होने के बाद यहां से आप इसको cross कर लिजे तो यह चला जाएगा उसके बाद आपके सामने इस सरका आ जाएगा तो अभी आपको हैंपर क्या करना है यहां पर आपको जो भी file को चुपाना चाहते हो जैसे कि यहां पर images को चुपाना है तो इसको select कर लिजे इसको select करने के बाद यहां पर plus option पर click कर लेना है और यहां पर आपको import from device के उपर click कर लेना है इसके उपर click करने के बाद आपको यहां पर दो options मिलेंगी लेकिन इसमें रहेगा तो इस बात का ध्यान रखना और आपको जैसा भी इसको यूज करना है उसी साब से कर लीजे जैसे कि यहाँ पर मैं keep original की उपर क्लिक कर लेता हूँ क्योंकि अभी यहाँ पर मैं बस आपको दिखा रहा हूँ और उसके बाद से इसमें फोटो निकाल सकते हो और इसमें एड़ कर सकते हो तो उसी तरह किसा आप बागी के options इसमें यूज कर सकते हो जैसा मैंने आपको अभी बता दिया और अगर आप इसमें folders बनाना चाहते हो तो यहाँ पर आप All Files की उपर जाना है यहाँ आपको Plus Option पर क्लिक कर लेना और यहाँ आपको Create Option मिल जाएगा नीचे में इसके उपर क्लिक करके आप कोई भी folder बना सकते हो जो भी folder आप बनाना चाहते हो उसमें आप अलग से फाइल add करके रख सकते हैं, जैसे कि अभी हाँ पर मैंने folder नाम से ही folder बना दिया, तो इसको open करके आप इसमें अलग से file add कर सकते हो, तो बहुती useful application है, इसको आप जरू से try कर लेना, अगर आपको आपके पास कोई AC files है, जिसको आप छुपाना चाते हो दूसरों से, तो आप इस application को जरू से use कर लेना, तो अब यह हमारा जो last वाला application है, ओ एक launcher है, जिसका नाम है यह नि launcher, अब एक बहुती कमाल का launcher है, जिसमें आपको भर-भर के features मिल जाते हैं, तो इसको आप जरू से try कर लेना, और बात में आके आप मुझे comment में thank you बोल देना, तो चलिए फिर मैं आपक को थोड़ा सा बता देता हो उसके बारे में, तो जैसे आप इसको open करोगे, आपके सामने इस तरह का interface आ जाएगा, यहां से आप उपर की तरुप swipe करोगे, तो आपको यहां पर अलग-अलग application मतलब हर application जो category के हिसाब से आपको organize मिलेंगे, जैसे कि आप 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 देख सकत खरना है, और यहां से आपको move to category के उपर क्लिक कर लेना, और उसके बाद आपको जिसी भी category में इसको add करना चाहते हो, उसके उपर क्लिक कर लेना, जैसे कि आप यहां पर में आपको सिर्फ दिखाने के लिए चलो, tools के उपर बेच देते हैं, तो tools में डालने के लिए यहां पर आप देख सकते हो यहां से चला गया और अभी यह जो ही टूल्स में चला गया इस तरह किसे आप अपने तरफ से तो स्मॉल साइज में जैसे कि यहाँ पर आपको प्लस ओप्शन देआ हैं इस पर क्लिक करोगे तो जिस भी चीज़का आप शॉटकट बनाना चाथो तो इसके लिए फिर से यहां से उपर स्वाइब करेंगे और यहां पर आप देख सेटिंग वाला जो shortcut है और यहां पर add हो गया है तो अभी यहां पर क्लिक करने से सीधा जो display का setting है और यहां पर open हो जाएगा तो यह बहुती useful feature इसमें आपको देखने को मिल जाता है और इसमें आप जोई widgets भी एड़ कर सकते हो widgets एड़ करने के लिए यहां पर आपको नेचे की तरफ widget का option में लगा इस पर click कर लेना और यहां पर आप देखसें तो यह widget add हो गया है तो इसके साथ आप यहां पर और भी widget अलग-अलग add करके रख सकते हो तो यहां पर अगर आप home screen के उपर जादा मतलब add नहीं करना चाते हो तो इस तरगी से आप इसका जो hidden panel है यहां से उपर swipe करोगे तो वहां पर आप आप add करके रख सकते हो तो यह जो है कापी जादा useful feature मुझे लगा और उसके साथ है आप यहां पर home screen पर add करना चाते हो तो ओप यह आप कर सकते हो home screen के उपर widget add करने के लिए यहां पर long press करना है यहां पर आपको widget को option मिलेगा इसको select कर लेजे पर आपको जो भी widget add करना है उसको select कर लेना है तो जैसे कि अभी के लिए यहां पर मैं clock को select कर लेता हूँ क्योंकि clock जो है हमने add नहीं किया था तो इसको हम add कर लेते हैं और इसको मैं create कर लेता हूँ तो transparent वाला clock add करते हैं तो यहां पर आप देख सकतो widgets यहां पर जो है add हो गया और इसको आप छोटा बड़ा जैसा भी करना है और इसमें आपको app lock का भी feature देखने को मिलता है तो उसके लिए आपको यहां पर long press करना है app lock को feature option मिलेगा इसको select कर लेजे और आपको एक password बनान इसके बाद आपको यहां पर जो lock option कर लेना है click उसके बाद आपको यहां पर जो application है उसको आप जैसे open करोगे यहां पर password मागेगा तो इस तरकी से आप इसमें app lock का भी use कर सकते हो जो की useful feature इसमें दिया है इसमें आपको application को hide करने का option मिल जाता है तो उसके लिए आपको यह application को hide करना है उसको select करेंगे और यहां पर hidden apps में add हो जाएगा उसके बाद यहां पर apply changes कर लेना लेकिन अभी यहां पर मैं hide नहीं कर रहा बस मैं आपको दिका रहा हूँ और अगर आप इसका look वगरा change करना चाते हो तो यहां पर आपको global appearance के ओपर जाना है और यहां पर आप कापी सारे customization के options मिल जाएंगे आप अपने सबसिस में changes कर सकते हो उसके साथ है आप यहां पर any settings मिल जाती है इसके उपर क्लिक करके आप इस application का मतलब जो launcher है इसका भी setting change कर सकते हो इसमें आपको भर-भर के options मिल जाते है तो font वगरा आप देख सकते हो icons वगरा आप यहां प आपको सभी application पसंद आ जाएंगे और जितने भी application मैंने आपको बताए उन सभी के download link आपको description में मिल जाएंगे वहां से आप direct install कर सकते हो तो आज के वीडियो में बस इतना है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करना मत भूलना तो मैं मिल आपको next वीड